दोस्तों, आज आप लोगों को एक आठ चैनल का मिक्सर दिखाएंगे। ये Cibas Company का है और मैं आपको बता देता हूँ Cibas Company के बारे में शायद आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सुना नहीं है, लेकिन मैं इसको काफ़ी साल से डील कर रहा हूँ और इसका प्रोसेसर बहुत अच्छा है और उतना ही अच्छा इसका प्रीएम्प है। तो आज ये आठ चैनल का आपको मिक्सर दिखाएंगे, जिसमें इक्वलाइज़र भी होगा, जिसमें आपको यूएसबी का इनपुट भी मिल जाएगा। तो चलिए देर ना करते हुए सीधा हम लोग आज का वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आठ चैनल का मिक्सर Cibas Company का। दोस्तों, मैं हूं prasenjit mitra और आप लोग देख रहे हैं s.k.electronics का यूट्यूब चैनल और ये हमारा गुवाहाटी का ब्रांच है। तो जैसे मैंने इंट्रो में बताया, आज आपको आठ चैनल का एक मिक्सर दिखाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो चलिए दोस्तों, जैसे मैंने बताया था, ये Cibas Company का CBS 80MP3 है। एम पी थ्री मतलब इसमें एम पी थ्री भी चलेगा। तो चलिए पहले ये सेगमेंट से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए आठ Microphone इनपुट है, जो एक्सएलआर है और लाइन दोनों है आठ। और ये है स्टीरियो आउट, यहाँ पर आप जैक भी कर सकते हैं। और ये फ़ोन का है, ये रिटर्न का है, ये रिकॉर्डिंग का है और तीन ऑक्सिलरी है, ऑक्सिलरी वन टू थ्री। तो बेसिकली तीन ऑक्सिलरी होता नहीं है नॉर्मली। अच्छा, इसमें लेकिन मोनो और स्टीरियो का कोई फंक्शन नहीं है। तो चलिए दूसरा सेगमेंट में चलते हैं, गेन सेगमेंट में चले जाते हैं। ये रेड कलर का जितना भी बटन है सब गेन सेगमेंट का है और इसमें एलईडी दिया हुआ है पिक के लिए। उसका नीचे पैड है, पैड आप जानते हो पैड का फंक्शन। और ये जो सेगमेंट है इसमें आप इक्वलाइजेशन कर सकते हो, हाई के लिए है, मिड के लिए है, लो के लिए है। ये इक्वलाइजेशन सेक्शन के बाद आ जाता है तीन ऑक्सिलरी का तीन अलग-अलग बटन, मतलब आपको ऑक्सिलरी वन टू थ्री हर चैनल में आपको ये मिल जाएगा आठों चैनल में। उसके बाद जो ये सेक्शन है, हरा सेक्शन, ये जो देख रहे हो आप, ये रिवर्ब का सेक्शन है। ये रिवर्ब का नॉर्मली देता नहीं है कोई मिक्सर में। उसके बाद ये जाता है पैन, पैन तो आप जानते हो लेफ्ट राइट का पैन है। उसके बाद है पीएफएल का बटन, पीएफएल हो गया। अभी हम लोग ये देखते हैं, ये भी काफ़ी स्मूथ है, अच्छा है। हंड्रेड एम एम का तो नहीं होगा, मेरे को लगता है ये हंड्रेड एम एम का फेडर है, जो भी है। अभी सीधा ये सेगमेंट में आ जाते हैं। ये सेगमेंट में देखिए ऑक्सिलरी टू और ऑक्सिलरी थ्री के लिए दो अलग-अलग बटन दिया हुआ है और ये मास्टर है लेफ्ट राइट का और ये इफेक्ट का है। तो आप इफेक्ट का अलग से इसका मास्टर दिया हुआ है। अभी आ जाते हैं दो इक्वलाइजेशन सेक्शन में, एक लेफ्ट के लिए एक राइट के लिए, दो अलग-अलग आप इक्वलाइजेशन कर सकते हैं।
और ये सेगमेंट जो आप देख रहे हो यहाँ डिजिटल डिस्प्ले है, आप यहाँ पर डोंगल भी इंसर्ट कर सकते हो, कार्ड भी इंसर्ट कर सकते हो। और यहाँ पर ये जितना भी इफेक्ट दिया हुआ है, 16 DSP का इफेक्ट दिया हुआ है, ये आप यहाँ से ये जो सेगमेंट है यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। ये एम पी थ्री का वॉल्यूम है, ये ऑक्सिलरी वन का है, ऑक्सिलरी टू और थ्री का यहाँ पर है और ऑक्सिलरी वन का यहीं पर है। अच्छा, सेकंड है रिटर्न का, ये है इफेक्ट का और ये है रिपीट का। और यहाँ पर और एक पी एफ एल दिया हुआ है, अगर ये पी एफ एल यूज़ करते हो तो पूरा का पूरा जो ये सेगमेंट है इसके लिए आप ये पी एफ एल यूज़ करोगे। और ये है यहाँ पर आपने देखा फ़ोन का इनपुट है और ये है फ़ोन का वॉल्यूम। तो बेसिकली यही था ये आ, आ, मिक्सर। और इसका पीछे सेगमेंट में दिखा देता हूँ एक बार। इसका बैक सेगमेंट में कुछ नहीं है, खाली ऑन ऑफ स्विच है और ये पावर का इनपुट है और ये वेंट है। पीछे साइड में, नीचे साइड में कुछ नहीं है, खाली वेंट है, इसको ढक के रखना नहीं है। और इसका दो जो साइड पैनल है ये प्लास्टिक का है, ऊपर का जो पोर्शन है ये मेटल पोर्शन है। तो बेसिकली यही था आज का वीडियो। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिस पे आपने देखा Cibas Company का आठ चैनल का मिक्सर, और ये मिक्सर बहुत ही अच्छा है, इसमें यूज़ करने में कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं अगला वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा।